Welcome back to my channel our foodie mom. मैं आपकी Host एंड दोस्त Neetika Singh. आज मैं आपके साथ विंटर स्पेशल रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो बनाना बेहद ही आसान है और ये कोई भी बना सकता है। आप बिल्कुल भी रेस्टोरेंट को आप भूलने वाले हैं गाइस, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में आज आपके साथ गोभी मंचूरियन रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो बनाना बेहद ही आसान है, कोई भी बना सकता है इस रेसिपी को। और अगर आपने एक बार मेरी इस तरीके से गोभी मंचूरियन की रेसिपी बना ली तो मेरी गारंटी आप रेस्टोरेंट को भूलने वाले हैं। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल गोभी मंचूरियन अब आप घर पे आसानी से बना सकते हैं। बिल्कुल बेसिक बेसिक सामग्री से आप बना सकते हैं, कोई भी ज़रूरत नहीं आपको बहुत ही सारी सामग्री की, बहुत ही बेसिक सामग्री से आप इस गोभी मंचूरियन को बना सकते हैं। तो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा वीडियो शेयर ज़रूर करेगा और बेल आइकन दबाना नहीं भूलेगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो बिना देर किए हुए चलिए बनाना शुरू करते हैं इस मज़ेदार रेसिपी को। Let's start. इसके लिए सबसे पहले मैंने ये ½ kg गोभी लिया है जो मैंने काफ़ी अच्छे से वॉश कर लिया है। अभी अभी इस सीज़न में थोड़ा है ना गोभी में थोड़े कीड़े रहते हैं, तो गाइस सबसे अच्छा टिप है कि आप इसको थोड़ा सा गर्म पानी में 5 से 10 मिनट छोड़ दें तो ये काफ़ी अच्छे से वॉश हो जाता है और मतलब इसके जो कीड़े हैं ना वो अच्छे से निकल जाते हैं। इसमें सबसे पहले क्या करना है, हमें 2 चम्मच के करीब हमें कॉर्नफ्लावर डालना है। इसके बाद 2 चम्मच के करीब मैदा डाल दें। इसमें कोई ज़्यादा मसाले नहीं लगते हैं गाइस, बहुत में ये बन के रेडी हो जाता है। और स्वाद अनुसार नमक डाल दें, चिली फ्लेक्स डाल दें, या आप चिली पाउडर भी डाल सकते हैं। मतलब चिली पाउडर आपको ना पसंद है तो आप काली मिर्च भी डाल सकते हैं। तो इसको अच्छे से मिला लें इस तरह से, काफ़ी अच्छे से मिल चुका है। इसको इस पर ये कोट हो जाए इसके लिए 2 चम्मच के करीब इसमें पानी डाल दें। ज़्यादा पानी नहीं डालना है गाइस, बिल्कुल 1 से 2 चम्मच के करीब ही। और इसको इस तरह से अच्छे से मिला लें काफ़ी अच्छे से। ये जो हमारे मसाले हैं, जो भी मैंने ये मैदा, कॉर्नफ्लावर, काफ़ी अच्छे से इसमें कोट हो जाना चाहिए। देखिए गाइस इस तरह से कोट हो गया काफ़ी अच्छे से। अब क्या करना है गाइस, एक कढ़ाई चढ़ा देना, इसको हल्का सा गर्म करना है। ये मीडियम फ्लेम में हमें इसको फ्राई करना है। तो एक एक करके इस तरह से गोभियों को डाल दें और अच्छे से हमें मीडियम फ्लेम में इसको फ्राई करना है। मैं यह शैलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहे तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से अलट पलट करके काफ़ी अच्छे से गोभियों को शैलो फ्राई कर ले। तो काफ़ी अच्छे से हमारा जो गोभी है शैलो फ्राई हो चुका है। इसको इस तरह से निकाल ले।
इस तरह से अपना दूसरा बैच भी रेडी कर लें। इस तरह से हमें अपने सारे गोभियों को इस तरह से हमें फ्राई कर लेना है और काफ़ी अच्छे से अलट पलट करके एकदम क्रिस्पी फ्राई करना है। इस तरह से फ्राई कर लेना है अपने सारे गोभियों को। इसके बाद क्या करना है गाइस, एक कढ़ाई को आप गैस पे चढ़ा दें और गैस का फ्लेम मीडियम रखें और उसमें 2 से 3 चम्मच के करीब ऑयल डाल दें। मैं यहाँ रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। और इसके बाद यहाँ पर मैंने ये 2 बड़े चम्मच लहसुन को बहुत ही अच्छे से बारीक कट कर लिया है, ये डालें। इसमें जो लहसुन की मात्रा थोड़ा ज़्यादा पड़ती है क्योंकि हम यहाँ मंचूरियन बना रहे हैं तो मंचूरियन में थोड़ी सी जो लहसुन की मात्रा है वो ज़्यादा पड़ती है। अगर आप इसको ज़्यादा लहसुन पसंद नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद क्या करना है गाइस, ये मैंने 2 मीडियम साइज़ के मैंने ये कैप्सिकम को, हरी शिमला मिर्च को इस तरह से बहुत ही बारीक चॉप कर लिया है और इस तरह से हम इसको मिला लेंगे। हल्का सा 2 से 3 मिनट के करीब हमें इसको भूनना है। थोड़ा सा गैस का फ्लेम हाई कर दे। इसके बाद इसमें 2 से 3 मैंने हरी मिर्च ली है। मैंने थोड़ा हरा मिर्च बड़े बड़े काटे हैं क्योंकि ये बच्चों के मुंह में आ जाते हैं तो ये काफ़ी आसानी से निकल जाते हैं, तो इसलिए मैंने 2 से 3 हरी मिर्च ली है। और यहाँ 2 बड़े प्याज लिए हुए, 2 बड़े प्याज को अच्छे से चॉप कर लिया है। इस तरह से इसको मिला लें, काफ़ी अच्छे से मिला लें और गैस का फ्लेम हाई रखें क्योंकि जब मंचूरियन में ना थोड़ा सा ये क्रंचीपन अच्छा लगता है, जो भी प्याज और जो हमारा शिमला मिर्च है। और इसमें नमक डाल दें स्वाद अनुसार। नमक डालने के बाद इसको अच्छे से मिला लें। पहले ही नमक का मैं यूज़ करती हूँ ताकि ये जो हमारे ये जो प्याज है ना काफ़ी अच्छे से ब्राउन हो जाते हैं। तो इस तरह से इसको हल्का ब्राउन कर लें, ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो जो हमारा मंचूरियन है उसका टेस्ट ख़राब हो जाता है। और ये मैंने 3 से 4 टमाटर को अच्छे से प्यूरी बना लिया है। और अगर आपको प्यूरी नहीं पसंद है तो आप टमाटर को छोटे छोटे पीसेस में कट भी कर सकते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी कि प्यूरी इसमें बेस्ट रहता है। तो इस तरह से इसको मिला लें, इसे 2 से 3 मिनट के करीब अच्छे से भून लें। भूनने के चलिए हम दूसरे प्रोसेस की तरफ चलते हैं। मैंने 2 बड़ी चम्मच मैंने कॉर्नफ्लावर लिया है। कॉर्नफ्लावर में मैं 2 चम्मच के करीब, मैं 2 से 3 चम्मच के करीब इसमें पानी डाल दें। पानी डालने के बाद इसको अच्छे से मिला लें। इस तरह से मिला लें, काफ़ी अच्छे से मिल चुका है। इसके बाद इसे 2 बड़े चम्मच के करीब सोया सॉस डाल दें।
इस तरह से डाल दें। इसके बाद इसमें चिली सॉस डाल दें। यहाँ मैं 2 बड़े चम्मच के करीब चिली सॉस का यूज़ कर रही हूँ और ध्यान रहे कि चिली मैंने हरी मिर्च का भी यूज़ किया है, तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप चिली सॉस का यूज़ करें। और यहाँ 2 बड़े चम्मच के करीब टमाटो सॉस का मैंने यूज़ किया है, तो 2 बड़े चम्मच के करीब टमाटो सॉस डाल दें। इसके बाद अच्छे से मिला लें इन सबको, काफ़ी अच्छे से मिला लें। मिलाने के बाद इसको प्याज की पेस्ट में डाल दें। और ये देखिए गाइस, ये काफ़ी अच्छे से हमारा जो प्याज है, टमाटर काफ़ी अच्छे से भून चुका था। मीडियम फ्लेम में हमें इसको अच्छे से भूनना है। और इसके बाद उसी कटोरी में उसका डबल पानी डाल दें। मैं यहाँ थोड़ा ग्रेवी वाला बना रही हूँ, आप चाहे तो बिना ग्रेवी वाला भी बना सकते हैं, उसमें पानी ऐड ना करें अगर आपको बिना ग्रेवी के चाहिए। इसमें हल्का बॉयल आ चुका है। अब हम गोभियों को इसमें डाल देंगे। डालने के बाद हमें ज़्यादा कुक नहीं करना है गाइस, 2 से 3 मिनट के करीब हमें इसको ओपन करके ही, कोई कवर करके कुक नहीं करना है, ओपन करके ही कुक करना है। हमारा ये गोभी मंचूरियन बनके बिल्कुल रेडी है। बहुत ही डिलीशियस बनता है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बनता है। और आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करना गाइस, आपको बहुत ही पसंद आएगा। आप इसमें चाहे तो स्प्रिंग अनियन भी डाल सकते हैं, काफ़ी अच्छा बनता है। मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने नहीं डाला। इस तरह से हमारा रेस्टोरेंट स्टाइल गोभी मंचूरियन बिल्कुल रेडी है। आप बिल्कुल रेस्टोरेंट जाना भूलेंगे अगर आपने इस तरह से गोभी मंचूरियन बनाया गाइस, मेरी गारंटी है कि आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो ये सिंपल वे में गोभी मंचूरियन बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बना है, आपको बहुत ही पसंद आने वाला है, इसकी गारंटी मेरी है। तो गाइस, ये बच्चे हों बड़े हों, ये रेस्टोरेंट स्टाइल गोभी मंचूरियन बहुत ही पसंद करेंगे। मेरी गारंटी है कि वो बाहर से बिल्कुल भी आप रेस्टोरेंट से ऑर्डर नहीं करेंगे या आप खाने नहीं जाएंगे, क्योंकि इस जब घर में ही इतना अच्छा बन जाए तो हम बाहर क्यों जाएं। तो गाइस, ये जो गोभी मंचूरियन है ना, बच्चे तो रोज़ कहेंगे कि मम्मा गोभी मंचूरियन बना दो। तो गाइस, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। बाय।